नमस्कार देश की बात में आपका बहुत स्वागत है मैं हूँ राज्श्री और आज हम बात कुछ ऐसी करेंगे जिसमें हमने कुछ खोया है और कुछ क्या कहूं बहुत कुछ खोया है हिंदी साहित्य का एक चमकता सितारा आज हमसे छीन गया मैं जा रही हूँ उसने कहा जाओ मैंने उत्तर दिया यह जानते हुए कि जाना हिंदी की सबसे खौफनाक क्रिया है जी हां इसी खौफनाक क्रिया को परिभाशित करने वाले महा कभी केदारनाथ सिंग का निधन हो गय हिंदी से एक उसका अपना सपूत चला गया वह सपूत जो हिंदी की लड़ाई अपने अंतिम सांस तक लड़ता रहा जिसने हिंदी सेवा को सबसे बड़ा सेवा समझा जिसने हिंदी को वो भाशा समझा जो विश्व पर राज कर सकती है जिसकी हर शब्द में हर कवीता ऐस जैसे धलती थी जैसे हम अपनी भाववनाओं को सबसे आसान तरीके से बया करते हों। लेकिन के दारनाथ सिंग जैसे कवी जाते नहीं हैं। उनकी शब्द, उनकी भाशा, उनकी शैली वो इस तरह से जिन्दा रहती है, जैसे हमारे धमनियों में रक्त बह रहा हो। जब बात हो रही है तो आज उन चालिस भारतियों को श्रधांजली हमें देना पड़ा तब जब उमीदें धुंदले जरूर हुई थी लेकिन आस नहीं टूटी थी लेकिन यह आस आज टूट गई इराक के मोसुल में आईस आईस द्वारा अपरित उन चालिस भारतियों की प अपनों के लोटने का इंतजार कर रहे थे लेकिन विदेश मंतरी सुष्मा स्वराज के बयान ने एक एक करके 49 परिवारों की उमीदों को पूरी तरह से तोड़ दिया सुष्मा स्वराज भी क्या करती यह सच था और सच को बताना भी जरूरी था सुष्मा स्वराज ने र तरह के बाते होने लगी इस पर भी राजणित हुई ये भी एक काला सच है जब हम किसी भी बात पर राजणित करते हैं लेकिन इस घटना को हम समझने की कोशिश करेंगे I.S. I.S. के खौफ को देखने की कोशिश करेंगे और भारत की रणनीत क्या होनी चाहिए ये भी आपको दिखाएंगे और अब भारत इस पूरे मसले पर क्या कह रहा है क्या कर रहा है ये भी बताएंगे देश में एक बार फिर से सियासत तेज है 2019 धीरे धीरे नजदीक आता जा रहा है और इसी नजदीकी को देखकर तमाम दल अपनी अपनी कवायद में लगे हुए है सोनिया गांदी के बाद अब N.C.P. धक्षद पवार सताइस मार्च को विपक्षी दलों के निताओं के साथ मंतरना करने वाले हैं और इस मंतरना में क्या कुछ होगा हम आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि इस मंतरना किसे कौन से इशारे मिल रहे हैं क्या ऐसा है कि 2019 के पहले ही मुंबई में यानि महराश्टर में सरकार गिर जाएगी मुंबई में हलचल मत जाएगा ये सब कुछ हम समझने की कोशिश करेंगे और यदि हम विपक्ष की बात करें तो तीसरा मुर्चा, चौथा मुर्चा कौन सा अगट बंधन बनेगा, बन भी पाएगा की नहीं ये भी हम आपको बताएंगे प्रधानमंति नर्दमोदी के खिलाव देश में सिर्फ मजबूत मुर्चा कैसे बने और इसके लिए क्या कवायत चल रही है ये दिखाएंगे और बीजेपी इन तमाम मुर्चों से निपटने के लिए कौन सा मुर्चा खोल रही है, ये भी समझाएंगे करनाटक में जल चुना होने वाले हैं और आउल गांधी करनाटक के अहमेत जानते हैं इसलिए एक बार फिर से वहां दोरे पर हैं और वहां पर इस बार वो किवल मंदिर मंदिर नहीं बलकि मंदिर, मस्जिश, चर्च और गुर्द्वारा सभी जगा जाएंगे हम आपको बताएंगे करनाटक के कॉंगरिस सरकार के लिंगायत धर्म को अलग धर्म का दर्जा देने का मतलब क्या है क्या वागई करनाटक की सरकार हिंदु धर्म को बांटने के कोशिश कर रही है या फिर उसका ये मास्टर स्ट्रोक बीजेपी पर काफी भारी पड़ सकता है लोग सबा में आज फिर मोधी सरकार के खिलाब टीडीपी और ये सार कॉंग्रिस की ओर से लाया गया विश्वास प्रस्ताओ हंगामे के कारण तल गया ये भी बताएंगे कि क्यों 6 अपरेल तक चलने वाले बजट सत्र का दूसा चरण समय से पहले ही खत्म हो सकता है और उसके पीछे किस तरह की राजनी थे क्या ऐसा वाकई है कि वाई सार कॉंग्रिस इंडिये में शामिल होगी या बीजे पी के तरफ से अब एक अलग तरह का शगूफा ये छोड़ा गया है क्योंकि हमें ये समझना होगा कि वाई सार जो की मोदी सरकार के लिए अब इश्वास प्रस्ताव लेकर आ रही है वो एक हाथ में चाकू दुसरे हाथ में लड़ू लेकर कैसे घूम सकती है और यदि ऐसा होता है तो आंधर प्रदेश के राजनीत पर इसका क्या आसर पड़ेगा ये भी हम समझाएंगे आपको जहां पर ये सारी खबरें दी जारी है कि वाई सार से बीजे पी देताओं की बात चीछ चल रही है लेकिन हम आपको बताते हैं कि वाई सार ऐसी गलती कभी नहीं करेगी कि वो इंडिये में शामिल हो क्योंकि यह उसके लिए आप में घाती साबित हो सकता है कैसे ये दिखाएंगे आपको पीनबी घोटाले में आरोपी मेहुल चोकसी ने एक बार फिर से मामले की जास में शामिल होने मा समर्थता जाहिर किया और इस बार अपने स्वास्त का हवाला दिया है महिल चकसी ने और हम आपको बताएंगे कि इन तमाम बातों से इस पूरे केस पर कितना फर्क पड़ेगा सरकारी बैंकों के कामकाज में सुधार के लिए गठित बैंक्स बोर्ट ब्यूरो ने बैट लोन के समस्या से जूजरे सरकारी बैंकों में सुधार के लिए कौन सी सिफारशें दी है जिस पर सरकार मौन है और इसका आरोप बोर्ड ने लगाया है आखिर सरकार क्यूं नहीं चाहती कि सुधार हो ये दिखाएंगे और आज एक बेहद एहम फैसला हुआ है सुप्रम कोर्ट में सिएस्टी एक्ट पर सुप्रम कोर्ट ने बेहत एहम फैसला दिया है कि मामला दर्ज होने पर आरोपि की तत्काल गिरफतारी पर कोड्य रोक लगाई है किस तरह से इसे लिया जाना चाहिए कितना फर्क पड़ेगा इसका यह हम आपको दिखाएंगे और जैसा कि मैंने आपको शुरु में ही बताया हिंदी में आधुनिक कविता के सशक्त हस्ताक्षर वरिष्ट कवी डॉक्टर केदारनाथ सिंग आज नहीं रहे केदारनाथ सिंग से मेरा जो निजी और व्यक्तिगत संबंद था वो संबंद कुछ ऐसे था जैसे वो मेरे लिए काका थे और काका की कुछ यादे मैं आपके साथ आज बांटूंगी और साथी कानपूर से एक अच्छी खबर भी हमारे पास पहुंची है और इसका हिस्सा हम आपको दिखाएंगे आज खबर अच्छी है इपने खास सेग्मेंट में और साथी आज के इतिहास की बात करेंगे और बॉलिवुड के खास सितारे को भी आज हम याद करेंगे चले शुरू करते हैं देश की बात में इस नहीं सफर को कि आज का संसत भी कुछ यूहीं शुरू हुआ जैसे आम कामकाज शुरू होता है लेकिन विदेश मंति सुश्मा स्वराज ने आज जैसे बोलना शुरू किया एक एक करके 49 परिवारों की उमीदें टूट थी गए उन्होंने कहा कि राक में लापता सभी 49 भारतियों की आत इस ने हत्या करती है सुश्मा स्वराज ने कहा कि मारे गए सभी लोगों की डीने जाच के बाद इस मौत की पुष्टी हुई है 2014 में इन सभी को आईस आईस के आतंकियों ने किड्नैप कर लिया था तब से लेकर अब तक सरकार उनके बारे में कोई जानकारी हासिल नहीं कर करीब चार साल तक चली तलाश के बाद सरकार ने इराक के मौसुल से अपरहण किये 49 भारतियों की मौत की पुष्टी कर दी राजिस्वा में विदेश मंतरी सुश्मा सुराज ने कहा कि आतंकिय संगठन आईसिस की कब्जे से मौसुल शेहर को चड़ाने के बाद इराक की मदद से खोजी अभियान चलाया गया तलाश के लिए विदेश राजिय मंतरी वीके सिंग भी इराक गए भारत ने रडार की मदद से उस पाहाड का पता लगाया जहां लाबता भारत्यों को डपना जाने का शक्क था इसके बाद पाहाड से fr Odyssey का DNA टेस्ट करने के पाद माना गया कि इसिस के चंगुल में पसे सभी भारत्यों को मार दिया गया पूरे का पूरा मांट खुदवाया गया, बॉडिज एक्जियूम कराई गी और उस बॉडिज में से दो निशान ऐसे मिले, एक तो लंबे बाल मिले, एक कड़ा मिला, और कुछ आईडी कार्ड्स मिले, चार राज्य सरकारें इंबॉर्वर थी, पंजाब ही माचल, वेस्ट बेंगॉल और बिहार, चारो राज्य सरकारों से संपर्क करके सबके डियने सांपल उनको भेज दिये थे, तो वो डियने सांपल उनके पास थे, उसके बाद एक के बाद एक डियने होता चला गया, राजबिट खबर देते रहे, आज पांच हो गए हैं, आज आट हो गए है आज रस हो गए हैं लेकिन कल उन्होंने हमें खबर दी कि 38 लोगों का DNA मैच हो गया है और 49 में का DNA 70 प्रतिशत मैच हुआ है क्योंकि उसके माता पिता कोई नहीं है और जो बात मैंने यह कह दी थी कि बिना सबूत के मृत गोशित नहीं करूँगी पक्का सबूत मिलेगा तो मृत गोशित करूँगी वो वाकई वो सबूत होज कर ला यह सबी 49 भारतिया इराग काम करते गए थे लेकिन साल 2014 में आईसस तौन को अकवा कर लिया था तबी से आशंका जटाई जा रही थी कि आतंकी संगठन आईसस तौन की हत्या करती है लेकिन इसकी पुस्ठी नहीं हो पा रही थी वेपक्ष्टै पीडित परिवारों के साथ समवेटना तो जटाई लेकिन साती साथ के अंदर सरकार पर भारतियों की स्थिक लेकर ध्रम फैलाने का आरोप भी मड़ दिया बहुत सारे हमारे अपोजिशन के लोगों ने कॉंगरस के लोगों ने ये तर्ग दिया था कि इनके पास जो सूची है वो है कि शायद वो जिन्दा नहीं है लेकिन सरकार ने बड़े दावे से कर रहा है कि ये गावंट आफ एंडिया कह रही है तो आज गावंट आफ एंडिया का एक साल के बाद यू टर्म लेक्ता थो थोड़ा जीवी लगता है उसका मतलब है कि एमपीज को विपक्ष वालों को ज्यादा जानकारी थी पिछले साल और सरकार को नहीं थी पिछले साल 27 सुलाई को राजसवा में दिये अपने सबोदन में विदेश मंत्री सुश्मा सुराज ने मुस्ल में फसे भारतियों के जंदा होने की उमीड चताई थी सुश्मा ने का था बिना किसी ठोड़ सबूत के वो भारतिये नाग्रिकों की मौत पर कोई बयान नहीं देंगी अब मुझे ये सदन बताए कि मैं हरजीत की बात को सच मान कर उनकी तलाश छोड़ दूँ या फिर ये जो च्छे सोर्सिस हमें उम्मीद दिखा रहे हैं कि वे मारे नहीं गए ये तलाश जारी रख़ए मुझे लगता है कि मेरी जिम्मेदारी का तकाजा यही है कि मैं ये तलाश जारी रख़ऊ और बुद्धिमत्ता का तकाजा भी यह है कि मैं ये तलाश जारी रख़ऊ मैंने सदन से परमीशन मांगए थी केवल सदन को विश्वास में नहीं लिया था तो मुझे ये सदन अनुमती दे कि मैं उस रास्ते चलूँ और हम इश्वर से प्राटना करें कि वे सुरक्षित भी हूँ और वापस लोटाएं हिराग में लाफ़ता हुए भारतियों में जादातर पंजाब के रहने वाले थी ये सबी मौसुल और इसके करीबी शेहरों में मजदूरी के लिए गए थे 2014 में इन्हें आतनकी संगेटन आईसेस ने किर्क्राट लिया था इन्हें मौसुल के किसी गाउं की जेल में रखा गया था वह उन्हें से मजदूरी कराई गई इसके बाद से इन भारतियों के बारे में कभी कुछ पुक्ता तौर पर सामने नहीं आ पाया पीरो डिपोर्ट एपियाएं विदेशमंदी सुष्मा सुराज ने एक बार फिर से आईस के चुंगल से निकल कर भागे शक्स हरजीत मसीह को जूटा करार दिया है सुष्मा सुराज ने राजी सभा में बताया कि हरजीत खुद को मुस्लिम बता कर किसी तरह से बच निकला था हरजीत मसीह के इस बयान की कि उसके सामने ही सभी बंधकों की हत्या कर दी गई थी को लेकर काफी वबाद मचा था सरकार उसके बयान को दरकिनार कर बंधकों की तलाश में तब जूटी थी जैसा कि हमने आपको दिखाया भी कि सुश्मा स्वराज ने इस वश्ट किया कि इस बयान को हम बहुत जाद तवज्यों नहीं दे सकते लेकिन अब एक पार फिर से सवाल उठने लगे हैं कि क्या सरकार जान बूश कर मौसूल में 49 भारतियों की हत्या का मामला छुपा रही थी कि यह कह रहा है कि मैं बंगला देश्यों के साथ अली बनाकर हर्जीत मसी को एर्विल छोड़ कर आया और बाद मों उसने कहानी घड़ी कि हम तो जंगल में हमको ले जाया गया सब को एक कतार में खड़ा कर दिया 49 लोगों के सिर में गोली लगी मेरे ही पाउ में गोली लगी इसलिए मैं तो चला आया और वो 49 लोग मारे गए यह सारी कौक एंड बुल स्टोरी थी लेकिन हर्जीत मसी कहानी सच नहीं थी वो अली बनके पहले ही निकल गया था उस केटरर के वेंड में बेच कर यह तो हर्जीत की कहानी अब जो उन्होंने बताया कि उसके अगले दिन आयसेस वालों ने देखा कि 40 लोग नहीं है वो रोज रात को गिंती करके सोते थी यह तो 49 है तो उन्होंने यह निरना किया कि यह यहां रखना इनको ठीक नहीं है तो उन्होंने आयसाइस के अपने कमेंडर से का कि आप इनको बदूश ले जाओ कमपनी का मालिक कहता उसके बाद मुझे नहीं मालूब क्या हुआ क्योंकि बदूश में एक प्रिजन भी है जहां आयसाइस के लोग थे उन्होंने उसे जेल में रखा या मार डाला उसने का उसके बाद से हमारा कोई संपर्ट नहीं कुल मिलाकर विपक्ष ये आरोप लगा रहा है कि सरकार ये चाहती थी कि पंजाब चुनाव निकल जाए उसके बाद ही इस बात का खुलासा किया जाए लेकिन सरकार का सत्ता पक्ष का ये कहना है कि ये विपक्ष के सबसे घटिया राजडीत है हम अपने लोगों के मारे जाने का मातम मिना रहे हैं जब तक इस बात के पुखता सुबूत नहीं मिल जाते जब तक हम इस बात के ताकीद नहीं कर लेते कि वाकई ये नहीं हो गई है हम ऐसा क्यों कहें कि हमारे लोग मारे गए लेकिन विपक्ष है कि मानने को तयार नहीं है उधर मोसिल में मारे 49 भारतियों को लेकर जो राज़नीत है वो बहतेज है विपक्ष ने जहां इस मुद्धे परारूप लगाया कि सरकार बार बार गुमराह करने की कोशिश करती रही वही सरकार ने सुश्मा स्वराज का बचा किया है तालीश हमारे भारतिय नागरिकों के डुत्यू के दुकत खबर को लोगसभा में देने की प्रियास की लेकिन उस समय में कॉंग्रेस के सभी सामसिदों ने और विपक्ष ने जो गोर सम्वेदन हिंता दिकाई उसका हम निंदा करते हैं सरकार तो जितने उमीद दिया इंको परिवार को वो भी ठीक नहीं था कि अगयर उनके पास कोई कॉंफिमेशन नहीं था तो ऐसे क्यों बताए कि ये लोग जिन्दा है अभी तीन चार साल से कह रहे हैं कि ये लोग जिन्दा है और अभी देखिए खाबर जो आए बहुत दुखी बात के पास सबूत में वो खोज को उनों ने जारी रखी और आज उस केसो तब क्लोजर किया है जब उनके हाथ में डिये ने मैच करके उन परवारों को कुछ वो सौपने लाइक हालत में हैं तो बहुत दुख है लेकिन वे पक्ष यही पूछ रहा है और जिनके अपने मरे हैं वही पूछ रहे हैं कि आप अब सौपेंगे क्या हमारे अपनों के कुछ हड़ियां, कुछ निशानियां, कुछ राख या कुछ और उमीद अभी तक दिलाई गई थी कि उनके अपने जिन्दा हैं और उन्हें भारत सरकार और खासकर विदेश मंति सुश्मा स्वराज किसी भी हाल में वापस लेकर आएंगे लेकिन अब जनरल विके सिंग ने कहा कि हमारे रडार एक एक चीज को इराख के एक गुफे को ढूंड रहे थे और इसी दौरान हमरे रडार ने ये बताया है कि इन्हें कहां गाड़ा गया है जाहिर सी बात है कि अब बहाने बहुत किये जा रहे हैं सच को और शायद तत्यों को सुत्रों को सही समय पर समझने की दिक्कत हुई और इसकी वज़े से आज सरकार की किरकिरी हो रही है लेकिन मौसूल से लापता 49 भारतियों के हत्या के खबर आने के बाद सियासत भले ही गर्म हो गई हो भले ही कॉंगरेस ने इस मुद्दे पर सरकार को घेरा और आरोप लगाया कि केंद्र ने इस मुद्दे पर गंभीरता से काम नहीं किया कॉंगर्स के आरोपों के जवाब में खुद विदेश मंतिश सुष्मा सुराज भी आ गया ही सुष्मा ने कहा कि लोग सभा में वो एक दुख्वरी खबर बताने गई थे लेकिन कॉंगर्स ने इस पर भी राजनीत की और जमकर हंगामा किया जिसे कार्ण वो मुशूम में मारे गए भारती नागलिकों पर अपनी बात नहीं रख पाई सुष्मा ने इस घटना को शर्मनाक बताया और वाकई ये शर्म की ही बात है पक्ष के लिए भी और विपक्ष के लिए यूँ कि जब हमारे अपने 49 लोग मारे गए एक व्यक्ती वहां से बच कर आया उसने कुछ बाते बताई लेकिन से सीरे से खारिज कर दिया गया वो भी बहुत हद तक विवेक पुर्ण कदम नहीं बताया जा सकता और विपक्ष के इसलिए कि मौत हुई है अपनों की मौत हुई है और उस पर भी जिस तरह की राजनीत हो रही है वैसे तो हम ऐसी राजनीत देखने के आदी हो गए हैं लेकिन अक्सर अब ये कहने को जी करता है कि अब बहुत हुआ लेकिन 49 परिवारे को इंतजार था किसी मा को अपने बेटे का इंतजार था तो किसी बेटे को अपने पिता का इंतजार था किसी बहन के आखे टक-टकी बांदे अपने भाई की राह देख रही थी लेकिन सालों की इंतिजार के बाद जब सुश्मा स्वराज ने ये खबर दी कि अब वो नहीं रहे उनकी मौत हो गई है तो सभी 49 भारतियों को आतंकियों ने मौत के घाट उतार दिया है एक एक करके सबकी उमीद टूट गए इस बात की उमीद एक नए एक दिन उनका अपना वापस आएगा लेकिन अब ये उमीद खत्म हो चुकी है उनकी मौत के खबर ने सबकी आँखों में आशू ला दिया था ये वो लोग थे जो अंतिम समय तक वहां काम कर रहे थे पांगला देश और भारती ये मजदूर वहां जमे रहे क्योंकि उन्हें पता था कि लोट के आने पर भी यहां पर पीछे बहुत कुछ है जिसका खर्च चलाना है बहुत कुछ है जिसके लिए खाने और पीने का इंतिजाम करना है इसलिए वो काम करना चाहते थे उन्हें देश में उतनी अपरस्यूटी उतना मौका नहीं दिख रहा था इसलिए वहां रहकर वो अपनों के लिए कमाना चाहते थे लेकिन उनके अपनों का दर्द उनके अपनों के लिए दर्द लेकर आया है उमीद दुनली तो पड़ी थी फिर वी मौत के अंधेरे कुए से रोश्टी की एक किरन की उमीद अभी पाकी थी लेकिन वडेश मंतरी सुर्श मसुराज के भयान ने 49 परिवारों के उन उमीदों को पूरी तरह तोड़ दिया आज मेरे पास दोनों बातों के पक्के सबूत हैं पहला कि हर जीत मसी की कहानी सची नहीं थी और दूसरा भारी मन से कह रही हूँ वो लोग मार दिये गए हैं पूरा हदूस्तान शोड दूपा है घरों में सनाटा अपस रहा है माँ अपने बेटे की मौत की ख़बर सुनकर सद्वे में हैं तो पतनी को अभी अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा है पिता बेबसी के आसू पहा रहा है तो पेटा अपने पिता की अंतिम चलक पाने का इंतजार कर रहा है इराग में आतंकी संगठन आइसस के चंगल में फसे 49 भारतियों की मौत की पुष्टी होते ही हर तराफ मौत का मातम च्छा गया मर्दे वालों में अकेले पंचाब के 27 लोग शामिल है परिजनों को आखरी तम तक सरकार सुमीद थी सरकार भी बिना किसी ठोट सबूत के अपने नागरिकों की मौत उलेकर कुछ कहने से बज़ रही थी लेकिन मंगलवार का सवेरा अंधेरा करने वाला साबित हुआ एक छटके 49 घरों की च्राफ पुच गए बहरतिय नागरिकों की पैचान के रिए मौसल में पहाड का सीना चीर दिया गया लेकिन जो नतीजा निकला वो 49 परिवारों की उमीद पर पहाड करने से कम नहीं था सरकार ने पीड़ित परिवारों के अंदर जो आशा अचगाई थी अपने प्रिये जनों को खोने पर वो कुछ साबन कर भूट बड़ी पिशले साल अगर यही चीज थी उनको तो फिर वो हरजीत मसी अगर वो कह रहे हैं कि हमें उनकी बाडीज मिलीं किसी गटे से मिली है तो हरजीत भी तो यही चीज बोल रहा था तब फिर उन्होंने क्यों कहा कि यह जूट बोल रहा है पिशले साल जब इराक के मौसुल शहर को आईसे सातंक्यों के चंगल से मुक्त कराया गया तब वहां सिर्फ लाशों का धेर था और लाशों के इसी धेर में जाकर वो तलाश खत्म होई जिसके लिए पिछले कई सालों से कोशिश चारी थी मौत की खबर आने के बाद प्रीजनों को तुबारा देख पाने का पेड़ित मरिवारों का इंतजार तो खत्म हो गया है लेकिन अपनों को तुबारा देख पाने के इंतजार में उनके उपर तुक काच बहार ठुटा है इसकी भरपाई करपाना मुम्किन नहीं है पिरो रिपोर्ट एपियाए उधर सियासत अपने रौ में बह रही है मोधी सरकार के खिलाफ लोकसभा में जोरदार हंगामे के कारण मंगलवार को भी अवश्वास प्रस्ताओं पेश नहीं हो सका वहीं कई पार्टियों का रुख अवश्वास प्रस्ताओं के समर्थन को लेकर अब तक साफ नहीं है वश्वास प्रस्ताओं के मुद्धे पर YSR कॉंग्रिस के सांसितों ने लोकसभा स्पीकर सुमितरा महाजन से उनके आफिस मुलाकात की खबर ये भी है कि सरकार वक्त से पहले ही सत्तर समापती की घोशना कर सकती है मोधी सरकार के खिलाफ टेडिपी और YSR कॉंग्रिस की ओर चिलाया गया विश्वास प्रस्ताओं विपक्ष्ट के हंगामे के कारण एक बार पर इतल गया लोग सबा की कारभाई चिरू होते ही तेलंगाना में आरक्षन से चड़े मुर्तों पर तेलंगाना राष्ट्र समिती, TRS और कावेरी चल प्रबंदन वोट के कठन के वांप लेकर AI ATMK के भारी हुंगामे की भेग शड़ गई करती है कर रहे हैं तो उनको बिठा के उनके मामले सुझा के उसके बात बोलना चाहिए कि हम रेडी है काक नो कॉन्फिदेंस मोशन के लिए नहीं तो ऐसा लग रहा है वो सिर्फ ड्रामा ही कर रहे हैं कि AI DMK जो है वह वहां पर शोर कर रही है आज तक तो उनने कावरी के ब बात हो सकती है बजट सत्र के दूसरी चरण के पाच मार्ट से शिरू होने के पाथ से लोगसभा की कारवाई PNP थोका धड़ी बामले और प्रतेश के लिए विशेश तरद्य की मार और तेलंगाना में आरक्षण के मुद्दे को लेकर लगातार पारवे दिन पाकित रही ह कॉंग्रिस का विश्वास पस्ता फिर आके नहीं बढ़ सका है मिल हो तो इसकी जवाब देही कौन देगा सरकार देगी और एक कदम आगे बढ़कर के मैं यह भी कहूंगा हम उस चर्चा के इंतिजार में है जाने यदि दो हपते से कोई गतिरोद पईदा किया है तो कॉंग्रेस ने गतिरोद पईदा किया है कॉंग्रेस ने दोनों का दूसरा चुरंट 6 अपरेल तक चलना है लेकिन इस बीच ख़बर ये भी है कि सरकार बगते से पहले ही संसत सर्थ समाथी की गोश्माथ कर सकती है इसके कई कारण एक तो सरकार नहीं चाहती कि अविश्वास प्रस्ताफ के बहां में विपक्ष को एकजिट होनी का मौका म हैं 23 मार्च से ही दिल्ली के राम लीला मैदान पर वो ताल ठोकेंगे जाहिरा कि विपक्ष इस मौन का समर्थन करेगा एसमाथ बीजेपी नहीं चाहेगी कि उसके खिलाफ कोई विपक्षी को किसी तरह की बख्रूट एक और जहां वाईसर कॉंग्रस मोधी सरकार के प्रस्तावला रही है तो वहीं दूसरी हो और उसके एंडी के खरीब जाने की भी खबर उडाई जा रही है दरसल वाईसर कॉंग्रस की महासच्चिव लक्ष्मि पारवती ने केंद्रिय मंत्री रामदास अठावले से आंथप्रदेश को विशेष सराजी का दर्जा दिला आत्म घाती होगा क्योंकि इस वक्त आंथप्रदेश में सबसे बड़ा मसला उसे विशेष राज्य का दर्जा दिलाना है और वाईसर अभी तक इस बात के लिए अड़ा हुआ था लेकिन यदि वो इस वक्त यानि की लोकसवाद चुनाओं के ठीक लगभग 8-9 बहीने पह देने से नराज चंदरबाबु नाइडू की तेलगु देशम पाटी के NDA से अलग होते ही बीजेपी राज में दूसर साथी तराश कर रही है सुत्रों की माने तो केंद्रिय सामाजिक न्याय और अधिकारिता राजी मंत्री राम दास अठावले YSR कॉंग्रेस की अध्यक्ष जगन नोहन रेड़ी से जल्द मुलकात कर उनके NDA के साथ आने के मुद्दे पर चर्चा करेंगे दरसल सुमवार को YSR कॉंग्रेस की महासचिव और आंधर के पूर्व मुख्यमंत्री एंटी रमाराव की पत्नी लक्ष्मी पारवती ने अठावले से मुलकात की उनसे अनुरोद किया कि वो 2019 के चुनाव से पहले आंधर प्रदेश को विशेश राजी का दर्जा देने की पार्टी की मांग को पिधारमंती नरेंदर मोदी तक पहुँचाएं अब इसी मुलकात को आगे बढ़ाती हुए अठावले YSR कॉंग्रिस के अधक्ष जगन मोहन से एंडिये के साथ आने के मुद्दे पर चर्चा करेंगे वैसे ऐसी अठकलें भी लगाई जा रही है कि जगन मोहन रेडि की पार्टी आगामी लोग सभाचुनाव बीजेपी के साथ मिलकर लड़ सकती है वैसे राजनीती के जानकारों का मानना है कि आन्दप्रदेश को विशेश राजी का दरजा का मुद्दा उठाने वाली YSR कॉंग्रिस किसी भी कीमत पर NDA के साथ नहीं जाएगी ऐसा करने पर ये उसकी राजनीती का अत्मत्या से कम नहीं होगा और वो बैठे बिठा है टीडीपी को एक बड़ा मुद्द देगी और राजी के लोगों के बीच अपना जनाधार भी खो देगी बियो रिपोर्ट एपी एन इस पीच चंद्र बाबु नाइडू ने कहा है कि मैं तो आंधर प्रदेश के लोगों के अधिकार की बात कर रहा हूँ हमें हमारा अधिकार क्यों नहीं मिलेगा और क्यों नहीं मिलना चाहिए और इसके लिए जो लड़ाई लड़नी है वो मैं लड़ूँगा यानि कि अब आंधर प्रदेश को विशेष दरजा दिलाने का जो मसला है वो एक ऐसा मसला है जो आने वाले दिनों में इस राजजी की राजनीत भी तै करेगा और यहां के दलों की भी राजनीत करेगा कि ये दल किसके साथ जाएंगे किसके विरूत में खड़ा होगी साथ और विरूत की बात चल रही है तो न्सीपी के प्रमुक शरत पवार 2019 लोग सवाचनाव को देखते हुए मोधी सरकार के खिलाफ विपक्षी एक जुटता की कोशिशों को और तेज करना चाहर है कॉंगर्स के शिर्ष नेता सुनिया गांधी के डिनर डिप्लोमिसी के बाद विपक्षी के बड़े देता अब न्सीपी सुप्रीमो शरत पवार के घर जुटने वाले हैं और शरत पवार अब एक ऐसी चाल चलने वाले हैं जिसकी वज़े से देविंदि फड़नवीस की सरकार भी खत्रे में पड़ सकती है और इसके इशारे न्सीपी पहले भी कर चुकी है देखे रिपोर्ट न्सीपी अध्यक शरत पवार 27 मार्च को विपक्षी दनों के नेताओं के साथ मंत्रणा करने वाले हैं सुत्रों के मुताबिक इस बैठक के लिए कॉंग्रिस, त्रणमूर कॉंग्रिस, एसपी, तेलगुदेशम, टियारिस और बीजेटी जैसे दनों को प्रमुक्ता से नेता भेजा गया है शरत पवार की कोशिश है कि मौजुदा एस्थिती में प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी के खिलाफ देश में सिर्फ एक मजबूत मोर्चा बनाया जाए वो नहीं चाहते कि देश में कोई तीसरा या चौथा मोर्चा बने क्योंकि ऐसे किसी मोर्चे से बीजेपी को ही फाइदा मिलेगा लिहाजा शर्द पवार के निशाने पर वैसे दल है जो इस वक्त कॉंग्रिस के नित्रित में विपक्षी गोलबंदी बनाने से ज़्यादा रूची तीसरा मोर्चा बनाने में दिखा रहे हैं तेलंगानर के मुख्यमंत्री केचन शेखर राव सोमवार को पश्चिम मंगाल के सीम ममता बैनर जी से मिले थे दोनों ने 2019 के लोगसभा चुनाव से पहले बीजेपी और कॉंग्रिस से अलग तीसरा मोर्चा गठित करने की संभावनाव पर बात की राव ने इस बैठक को फेडरल फ्रंट के दिशा में उठाया गया कदम बताया उन्होंने कहा कि ये राजितिक दलों का नहीं बलकि जनता का मोर्चा होगा इससे पहले आंध्वदेश के मुख्यमंत्री एन्चंद्रबाबू नैडू ने भी ममता से फोन पर बात की थी दरसल इंडिये का साथ छोड़ने के बावजूद तेलकु देशम सोनिया गांधी के डिनर से दूर रही थी तो वहीं BJD अध्यक्ष और ओडिशा के मुख्यमंत्री नविन पतनायक भी कॉंग्रिस की अगवाई वाले मंच से परहेच करते रहे हैं चुकि इन सभी दनों के प्रमखों से शरत पवार के अच्छे रिष्टे हैं लिहाजा शरत पवार ने अपने मुहिम तेज करती हैं मोदी सरकार की शुरू से धुरविरोधी रही ममता बेनरजी भी मानती हैं कि अगर विपक्ष एक जुट नहीं होता है तो 2019 के आम चुनाव में BJP को हराना मुश्किल होगा लेकिन पश्चिम बंगाल के चुनावों में कॉंग्रिस का TMC को छोड़ वामपंतियों के साथ तालमेल करने को ममता भूल नहीं पाई हैं और इसलिए वो गैर BJP और गैर कॉंग्रिस फ्रंट की बात कर रही हैं शरत पवार एक मझे हुए नेता है और वो जानते हैं कि एक जुट विपक्षी मोधी की BJP को चुनावती दे सकता है और विपक्ष की गोलबंदी का अब समय आ गया है बियो रिपोर्ट, APN भी दक्ष कर्नड, चिकमंगलूर और हासन जाएंगे करनाटक की आबादी में वोका लिंगाओं की ग्यारह फिस्ती हिस्सेदारी है और विधान सभा में इस कम्यूटी के पच्चिस फिस्ती विधायक है राजी की सौ सीटों पर लिंगायत और असी सीटों पर वोका लिंगा कम्यूटी असर डालती है राहुल अपनी यात्रा के दौरान धार्मी कस्थनों का भी दौरा जारी रखेंगे वे गोरक ना थिश्वर मंदिर, रोसारियो चर्च, उल्लाह दर्गा, श्रिंगरी शरदंबा मंदिर और श्रिंगरी मठ भी जाएंगे वजगत गुरुशंगराचार और श्रिंगरी बठ के भारती तिर्थ स्वामी जी से भी मुलाकात करने वाले हैं उधर एएएडियमके की निश्कासित निता शर्शिकला को पती नटराजन मरुथपपा की निधन पर पैरोल दी गई है शर्शिकला के पती के कई अंगों ने काम करना बंद कर दिया था जिसके बाद 76 साल के उमरे में उनका निधन हो गया विछाती में साउंकरमन के शगायत के चलते अस्पिताल में भरती कराया गया शर्शिकला ऐस अधिक संपत्ति मामले में बंगलुर के केंदरी कारागार में चार साल केंद की कायद की सजा काट रही है पिछले साल आपात कल्म पर रोल मिलने के बाद उन्होंने अपने पती से मुलाखात की थी और अब लेंगे ब्रेक ब्रेक के पहले आप देखें निशनल टॉप फाइफ खबर गौआ कॉंगरस पार्टी यूनिट के अधर शांतराम नाइक ने अपने पती से इस्तिफा दे दिया है उन्होंने अपना इस्तिफा पार्टी अधर राहुल गांधी और सुन्य गांधी को भेजा है नाइक ने कहा कि वो कॉंग्रस के चुरास्वे माहाई डिवेशन मेराहूल गांदी के उस स्पीच से परभावित हुए हैं जिसमें उन्होंने युवांग के आगे आने की वकालत की थी उन्होंने ये भी कहा कि वो सिर्फ गुआ कॉंग्रस पर मुपके पस इस्तिफा दे रहे हैं ना की कॉंग्रस से विश्व हिंदू परिशत की और से आयोजी तराम राज्जो और रथियातर तमिलनाडू पहुंच चुकी है लेकिन तीरू नेल वली में इसरा थियातरा के पहुंचने से पहले इसे भारी विरोद का सामना करना पड़ रहा है एत्यातन प्रशासन ने तीरू नेल वली में धारा 144 लागू कर दी है वहीं टीम के नेता एंके स्टालिन ने कहा है कि इस रथियात्रा से राज्य में सांपरदा 100 हार्थ खराब होनी क्या शंका है इस पर फॉरन रोक लगनी चाहिए औरीशा जहरकन बॉर्डर पर भारतियों वायू सेना का प्लेन क्रेश हो गया ये प्लेन महुल दानगिरी गाउं में क्रेश किया है पाइलिट की अहलत गंभीर बताई जा रही है वायू सेना के प्लेन क्रेश होने के कई मामले सामने आ चुके है ये हादसा दो पहर करीब 12 बेचकर 45 नेर्ट पर हुआ उतरप्रदेश की राजधनी लखनों में बुधेश्विर के पास पुल से ट्राक्टर ट्रॉली नीचे गिरने से साथ लोगों की मौत हो गई जबकि 45 लोग हायल हो गए सभी पेड़ेत बारा बंकी के पास जोहरी को पटियाला हाउस कोट से जमानत मिल गई है इससे पहले जोहरी को दिल्ली पुलिस ने गिरफतार कर लिया था गिरफतारी के बाद प्रोफेसर को पटियाला हाउस कोट पे पेश किया गया कोट में प्रोफेसर अतुल जोहरी ने जमानत याच का दायर की थी प्रोफेसर जोहरी पर जे नियू के कई छात्राओं ने यौन उत्पिडन के आरोप लगाए जावालाल नहरू विश्विडाले के स्कूल अफ लाइफ साइंसेज की शोध छात्राओं के साथ कथित यौन उत्पिडन के मामले ने तूल पकर लिया है पहले पिएश्डी कर रही छात्राओं ने प्रोफेसर अतुल जोहरी पर यौन उत्पिडन का रोप लगाया था इस पर मुकदमा दर्ज कर लिया था इसके बाद साथ और शोच छात्राओं ने यौन उत्पिडन के आरोप लगाए यौन उत्पिडन के मामले में कई केस दर्ज होने के बाद प्रोफेसर अतुल जोहरी ने अपने पुछासनिक पदों से इस्तिफा दे दिया है यहां बच्चे बहुत मेहनत करते हैं एड्मिशन के लिए पूरे औल इंडिया में इसका फर्स्ट रैंक आता है यूनिवस्टी में तो यहां की प्रतिष्ठा बहुत दाओं पे लगी है और यहां का एड्मिश्टेशन जोहरी का सपोर्ट कर रहा है क्योंकि वह उचे पद प वो क्या टिपड़ी देते हैं अपनी और वो क्या स्टैनल लेते हैं फ्राम स्कूल क्योंकि हमें इस पे स्कूल सो भी सपोर्ट चाहिए उधर जेनियू प्रोफेसर अशोक कदम ने बारा मार्श को डीन आफिस के बाहर बजसलू की मामले में 17 चाहतरों के खिलाब F.I.R. दज़ करवाई है मानुस साथन विकास मंतराले के आंकड़ों के मताबिक देश भर के विश्वी डैलों में वियौन उत्पिडन के मामले लगातार बढ़ते जा रहे है साल 2016-17 में विश्वी डैलों से कुल 149 ऐसे मामले सामने आए हैं जबकि अलग-अलग कॉलेजों से 49 मामले सामने आए साल 2015-16 में देश के अलग-अलग विश्वी डैलों में चुरानों में मामले सामने आए थे और अलग-अलग कॉलेजों में यौन उत्पिडन के 18 मामले हुए थे बियूरो रिपोर्ट एपियें तर पीन बी घोटाले के बाद एक और जहां मोधी सरकार बैंकिंग वे अस्थाम सुधार की बात कह रही है वहीं बैंक बोर्ट ब्यूरो यानि बी-बी-बी के प्रमुख विनोध राय ने कहा है ऐसे समय में आए जबके भारती रिजर्व बैंक ने भी बैंकिंग प्रणाली में धोखा धड़ी से ने पटने के लिए अधिक अधिकारों की मांग की है उधर विनोध राय खुद भी कई आरोपों से घिरते हुए नजर आ रहे हैं खासकर टूजी मामले में अनुसीचे जाती और अत्याचार निवारण अधिनियाब 1989 को लेकर सुप्रेम कोर्ट ने अहम फैसला दिया है सुप्रेम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि ऐसे मामलों में अब अपने आप गरफ्तारी नहीं होगी बलकि ग्राफतारी से पहले आरोपों की जाच जरूरी होगी और ग्राफतारी से पहले अगरिम जमानत भी ली जा सकती है अनुसूचे जाती और अनुसूचे जन जाती के लोगों को संग्रक्शन देने के लिए बने S.E.S.T. Act 1989 को लेकर सुप्रीम कोट नमारा है कि इस एक्ट का दुरुप्योग हो रहा है दुरुप्योग को रोकने के लिए अगरिम जमानत पर भी कोई संपूर्ण रोक नहीं होगी और अगर किसी सरकारी अफसर के खिलाफ S.C.S.T. एक्ट के तहट कोई मामला आता है तो सरकारी अफसर के गिरफतारी से पहले उसे ऊच्छाथिकारी स्यनुमति जरूर्ण लेनी होगी सुप्रीम कोड ने ये साफ किया कि गरफतारी की वजहों को रिकॉर्ड पर रखना होगा सुप्रीम कोड ने कहा कि जब आरोपी को कोड में पेश किया जाए उस वक्त मेजिस्ट्रेट को हिरासत बढ़ाने का फैसला लेने से पहले गिरफतारी की वजहों की समिक्षा करने चाहिए और कोर्ट को लगे तो जमानत भी दे सकता है जस्टिस आदर शगोयल और जस्टिस यू यू ललित की पीट ने एक आरोपी की याजिका पर ये एहम फैसला दिया है सुप्रीम कोट ने केंदर रेमिकस क्यूरी अमरेंदर शेरन की दलीलों को सुनने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था बेंच ने इस दोरां कुछ सवाल उठाए थे कि क्या अनुसूचे चाती और अनुसूचे चंजाती अत्याच्वार अन्यवारन अदिनियम 1989 के लिए प्रक्रियात्मक सुरक्षा उपाय किये जा सकते हैं ताकि बाहरी तरीकों का इस्तमाल ना हो क्या किसी भी एक तरफा आरोप के कारण अधिकारिक शंता में अधिकारियों पर मुकदमा चलाए जा सकता है और अगर इस तरह के आरोपों को चूटा माना चाहे तो ऐसे दो रुपियों के कि खिलाफ क्या सुरक्षा उपलब्द है क्या अगरिम जबानत ना होने की वर्तमान प्रक्रिया सम्विधान के अनुचेट 21 के तहट उचित प्रक्रिया है सुप्रीम कोट के इस वैसले के बाद एक्ट के तहट दर्च कराए जाने वाले जूटे मामलों पर रोक लखने की उमीद है राकिश सिंग एपिएन डिली उधर आधार के समपैधानिकता और अनिवारता को लेकर सुप्रिम कोट में आज भी सुनवाई हुई सुनवाई के दौरान याज क्या करताओं के तरफ से कहा गया कि सरकार और UIDAI के पास किसी व्यक्ति विशेर्स के उपर निगरानी रखने का कारण हो सकता है लेकिन आप कानून बनाकर 130 करोर जनता के उपर निगरानी नहीं रख सकते राश्ट्रे इस रक्षा के नाम पर सरकार खानून बनाकर अस्सित अधिकार नहीं ले सकती है ये भी कहा गया कि सांखी की डेटा और व्यक्तिगत डेटा में फर्क होता है जो व्यक्ति अपने बायो में ट्रिक्स दे रहा है आधार उसके अधिकारों का उलंगन करता है उस व्यक्तिक अधिकार होता है कि किस हद तक अपनी व्यक्तिगत जानकारी वो साज़ा करे गोपनियता सबसे उपर है यानि की आर्टी आई की आर्टी आई के तहत जानकारी मांगने वालों को उसकी मनशा के बारे बताने के लिए बाद नहीं किया जा सकता मतलब जानकारी मांगने वाले से यह नहीं पूछा जा सकता है कि उसे जानकारी आखिर क्यों चाहिए उसके सा कॉमन काज ने सुप्रिम कोट में याज का दायर की थी। कॉमन काज ने इलावाद हाई कोट के फैसले कौर्टिया एक्ट दोहजर पांच का उलंगहन बताया था। देश के दूसरे सरवच्च नागरिक संबान से आज विविनक शत्रों की नामचीन विभूतियों को नवाजा गया। लोगों को दो अप्रेल को पुरुसकार दिये जाएंगे। इस साल गरतांतर दिवस पर विविनक शत्रों के कुल पच्चासी नामचीन हस्तियों को पाद्म पुरुसकारों से मालत करने की घोशना की गई थी। और अब खबर अच्छी है। आज विश्व गवरईया दिवस है। प्रकाश धवन ने भी संभाल रखी है। उनकी ये जिम्मदारी वो कैसे निभा रहे हैं। देखे इस खास रिपूट में। कभी खुले आंगन में चहकने वाली, घरों में घोसला बना कर रहने वाली, पूरी निडरता के साथ, लोगों के बीच खाने और फुदकने वाली गवरईया को देखना आज के दौर में लगभग नामुम्किन हो गया है। इट पत्थर से बने घर, बन दर्वाजे और खत्म होते जरोखों के कारण इनका घर छिन गया है। मुंडेर और ताकों का गोम होना भी गवरईया के खत्म होने का बड़ा कारण है। लेकिन कानपूर के किद्वई नगर के रहने वाले प्रकाश धवन ने गोरईया को एक बार फिर उसका आश्याना देने की मोहिम छेड़ी है। गोरईया जो है बिलिप्त हो रही थी जिसके लिए हमने प्रयास किया और घर में बहुत सारे घोसले लगाए। उनको दाना पानी दिया। आज प्रकाश धवन के घर हर दिन बड़ी संख्या में गोरईया और तमाम दुसरे पक्षी, दाने और पानी के लिए पहुंचते हैं। कंक्रीट के जंगल में बदल चुके शहर में उनका ये घर तमाम तरह के पक्षियों का एक बड़ा आश्याना है। विलुक्त हो रही गोरईया को बचाने में प्रकाश धवन और उनके परिवार का योगदान सरानिये है। दुर्गेश विश्रा, कानपूर, एपी एन। और अब बात करते हैं आज के इतिहास की। 20 मार्च 1966 में लंदन वेस्ट मिनिस्टर के संटरल हॉल में प्रदर्शनी के लिए रखा गया फुटबॉल, वर्ल्ड कप किसी ने चूरी कर लिया था। 30,000 पाउंट के कीमत वारी ट्रॉफिय उस वक्त गायब हुई जब भवन के दूसरे हिस्से में एक प्रार्थना सभाच चल रही थी। 20 मार्च 1987 में आज के दिन ही अमेरिका के फूड इंड ड्रॉग इंडिस्टरिशन ने एजड टी यानी एजडो थाई मिडाइन को HIV और AIDS के लाज के लिए इस्तिमाल करने की मंजूरी दी थी। इसके इस्तिमाल से HIV और AIDS स्पीड मरीजों के जिन्दगी लंबी हुई। साल 1964 में डॉक्टर जेरुमी होरविट्स ने इसे कैंसर की दवा के तौर पर तयार किया था। और दुख हो मैं एक नए हिंदी कवी का बांधो मुझे बांधो कहां बांधो के किस ले किस चंद में क्या जीवन इसी तरह बीतेगा शब्दों से शब्दों तक जीने और जीने और जीने के लगातार द्वंत में हिंदी में आधुनी कवीता के सशक्त हस्ताक्षर वरिष्ट कवी डॉक्टर केदारनाथ सिंग के ये शब्द हैं अब ये शब्द चुप हैं और मौन हैं सुववार रात नौ बच कर दस मिनट में उनका एम्स में निधन हो गया केदारनाथ सिंग को करीब तेड़ महीने प समझा पाया उसे शब्दों के माध्यम में पांध रहा हूं आज जब हिंदी साहित अपने बदलाव के लिए बेचैन है उनका जाना हिंदी साहित के लिए एक ऐसा नुकसान है जिसे शायद ही कभी भरा जा सके और केदार काका जिन्हें मैं प्यार से कहा करती थी उनके शब खौफनाख प्रक्रिया है केदारनाथ सिंग को श्रधांजली देते हुए आपे रिपोर्ट देखें मैं जा रही हूं उसने कहा जाओ मैंने उत्तर दिया ये जानते हुए कि जाना हिंदी की सबसे खौफनाख क्रिया है सिर्फ चार पंक्तियों की एक विता गहरे अर्थ समेटे हुए है केदारनाथ सिंग की मृत्यों यानि उनके जाने के बाद उनकी इस कविता की याद परपस आ जाती है उनके ही शब्दों में कहें तो उनका जाना हिंदी भाशा की सबसे खौफनाख लिया है साल 1934 में उत्तर प्रदेश के बलिया ज़ले के चकिया गाउमें जन्मेक गेदार नात सिंग्झ ने प्रारंबिक शिकुसा गाउमें ही प्राप्त की थी बाद में उनके बनारेस के काशे हिंदू विश्वव विध्याले से 1986 में हिंदी में ही प्यास्ट टी की पढ़ाई के पार कोरगपुर में उन्होंने कुछ दिन हिंदी पढ़ाई और चवाहर लाल विश्व विध्याले से हिंदी भाषा विबाका द्यक्षपत से रिटायर हुए लेकिन कविताओं के प्रती प्रेम उनमें च्छातर जीवन से ही रहा मैं सुन चुका होता कि मेंस पर्म उन्हों में потреб neutralityया करते हैं चर्व शंकर प्रसब से कॉलेज कमिल कवी आते हैं कुछ भी जाने के बाद कुछ भी जाने से पहले आ चुक थैं कुल मिला कि एक inqucan दाने साहितिक महौल था उस स्कूल में वह मेरी फूलियाよね केदारणाथ सिंग तीसरा सब्तक के सयोग्य कवियों में से एक रहे गाउ में पैदा हुए केदारणाथ जी को शहर में आने और बसने के बाद भी गाउं की स्मृतियां अचीवन रगों में पहते खून की तरह कविताओं में तोड़ती रही केदारणाथ सिंग ने अध्यन के सिलसले में एक लंबा वक्त बनारस में गुजारा उनकी रचनाओं में शहर का साफ असर दिखता है कुछ कविताओं में उन्होंने बनारस को अलग तरह से दिखा सिलसले में जन्दा वही है कि वही पर बढ़िये ना हो कि वही पर रखिये कि उसी दास के खड़ा हूँ साइकड़ों में इस से साल 2013 में भारतिय ग्यानपीठ त्वारा के दारणाथ सिंग की सेवां के लिए साहित के सबसे बड़े सम्मान क्यानपीठ पुरसकार से सम्मानित किया गया उन्हें इसके लावा साहित याकाद्य पुरसकार और व्यास सम्मान साहित कई सम्मानों से पुरसक्रत किया गया था उनकी प्रमुफ कविता संग्रोह में अभी बिल्कुल अभी जमीन पक रही है यहां से देखो बाग अकाल में सारस और उत्तर कवीर शामिल है कि दारणाची अपने पीछे एक भरा पूरा परिवार छोड़ गए है एक पीएन परिवार की ओर से उन्हें भाव भी नहीं शत्धान चलिए देश की बार में आज बस इतना ही आप देखते रहे हैं पियन नमस्कार